हलो गाइस गुड इमनिंग तो कैसे हो आप सब लोग आयो पापस ठीक होंगे और मज़े में होंगे तो गाइस बहुत दिन हुआ मैं वीडियो वीडियो कुछ बना नहीं पा रहा हूं क्योंकि अभी चल रहा है हमारा रमजान तो रमजान में यह होता है फास्टिंग होता है सब फॉलो करने के चलते है मैं वीडियो वीडियो कुछ बना नहीं पा रहा है सामको टाइम भी नहीं मिलता रूटिन तो मेरा क्या ही बता हूं मेरा रूटिन ऐसा रहता है कि सुबह चार बजे उटना पड़ता है नहाना धोना फिर नमाज पढ़ना फिर थोड़ा सा खाना फिर ड्यूटी जाना ड्यूटी सी दो बजे तक आना फिर ड्यूटी सी दो बजे आने के आट फिर नमाज पढ़ना फिर थोड़ा रेष्ट करना फिर सामको जो भी एक्टिविडियぁ होती है वो activated करना फिर आट पता नहीं चलता टायम का आट भी बज़ जाता है फिर आट बजने के बात फटा बटा खा लेना खाके तोड़ा घर में बात करना फिर नमाज के लिए चल देना फिर तरह भी पढ़़के आते आते साड़े 10 लगबग बच जाता है ठीक है तो यहाँ पर थोड़ा मतलब थोड़ा दूर है मस्जीद तो थोड़ा मुका मिल जाता है बट और कहीं कहीं पर साइब ना मिलता हो और कहीं कहीं पर पास में भी हो मस्जीद मिल जाता है मुका तो हर किसी का अलग-अलग है जगा तो बहुत सारे लोग मुझे ये पूछते हैं कि हम मतलब नमज माज पढ़ सकते हैं या नहीं तो religious के बारे में जैसे कि मैं बता देता हूँ normally ठीक है बढ़ कोई-कोई वक्त के आप अटेंड कर सकते हो जैसी कि रात की इसा की नमाज हो जाएगी उसको थोड़ा अटेंड कर सकते हो और सुबह-सुबह पजर की नमाज को भी अटेंड कर सकते हो और दुफेर को जुहर की नमाज भी अटेंड कर सकते हो तो अपने जहां पर भी आप अपका वेरक रहेगा थोड़ा टाइम मिलता है तो आप पढ़ सकते हो और जैसी कि अगर पुजा-उजा का आया है तो आप अपने टाइम में हुआ पर पुजा-उजा चर्च सब था तो हर ट्रेणिंग सेंटर में लगवग मतलब 50-60% चान्स रहता है 40 परसंट रहता ही रहता है और 60% चांस रहता है नहीं रहता ठीक है अगर अगर स्याईसरब का है तो आपका मस्जीद भी मिल जाएगा मंदिर मिल जाएगा गुर्धोर्बारा मिल जाएगा एंचर्च भी मिल जाएगा तो आप वहापर अपने जो भी घृंड हम ऐसको हो इस को फोलो कर सकते हो ँसे नंदों कोई देकत है तो यहीं है आप जो भी आप ट्रेंनिक कर और ख के ट्रेंग में आफो ध्यान देने और कुछ भी कर रहे हो आप चाहे आप कुछ दिन रेस्ट लेने के बाद आप वहाँ पर काम भी कर रहे हो या पर जो भी वर्क कर रहे हो वहाँ पर डेली वर्किंग कर रहे हो तो उसमें आपका कोई भी सेलेरी होल्ड नहीं होगा आपका सेलेरी हर मेंना आएगा बस आपका जो passing out फेरेट रहेगा वो थोड़ा late हो जाएगा क्योंकि आप relegate होए होगे किसी भी region से relegate किसलिए कितने दिन में हुए होगे वो भी important करता है मेरा कला अभी भी बहुत सुखर है ठीक है तो देखो training आपके लगबग 11 मेने के होती है ग्यारा मेने में आपको ज़ादा से ज़्यादा 21 दिन आपको ऐसा दिया जाता है जो कि आपको आपको अगर बुखार हो गया या पिर आपको एक्जाम देने जा रहे हो या कुछ भी आपसे साथ आता है आप training unattend रहेते हो ट्रेनिंग अनेटेंड रहते हो किस दिन के अंदर अगर किस दिन के अंदर अगर ट्रेनिंग अनेटेंड रहते हो तो आपको उसी बेच के साथ निकाला जाएगा जिस बेच के साथ आप ट्रेनिंग कर रहे हो अब एक्जामपल मालनो आप ट्रेनिंग कर रहे हो जैसे कि आपको 5-6 दिन जो भी जैसे भी आपको जितने भी चुटी मिलेगी लग लग मान के चलो साथ दिन के अगर चुटी मिल दिये तो साथ दिन के चुटी में आप चुटी करके आ के जोइन करके फिर से आप सेम अपने प्लाटों के साथ ट्रेनिंग कर सकते हो बस यहाँ आपको सेम आपका जहां पर पोस्टिंग आने वाला होगा पोस्टिंग उधर ही आएगा बस ट्रेंग से आप लेट में निकले तो उसका भी एक्जम्बल यह मान के चलो कि मेरे दोस्त लोगों अभी यह मार्च 25 को मेरे दोस्त लोगों जा रहे हैं अपने युनिट ठीक है पोस्टिंग आगया होगा आपको भी पता चल गया होगा कि मेरा कौन सा युनिट है ठीक है बड़ आप 25 तारिक नहीं जाओगे क एक मेना ड्यूटि कर चुका होगा और आप एक मेना लेट में पहुंचोगे उहाँ पर ड्यूटि करोगे बस उतमें आई है और कोई भी दिकत नहीं होता ना आपका सेलेरी रुकेगा ना कुछ होगा बस सर्त यह है कि आप गर आप 21 दिन से ज़्यादा सिक ले लेते हो तो पर चुटि पर में जोटार होता बिता है लेकिन अगर जिसके जिम्मेदारी हो तो वह चति करें करें अब को पास खाना फोच जाएगा बट जूब से रिकोष्ट यही है कि आप जैसी भी अगर बाइक वाइक रेडिक करते हो ज्यादा स्टेंड में मत रहो अगर ज्यादा नाइट भी ट्राविलिंग मत करो नाइट ट्राविलिंग करने से भी बहुत सारे एक्सिडेंट रहो सकते हैं तो उससे दूर रहो गाड़ी चला रहे है कि आप किसी साब से सलाते हो आप किसी साब से हैंडल करते हो हर चीज को ठीक है और बहुत सारे बात यह भी है कि बहुत सारे लोग यह बोलते हैं कि सर मेरा सेलेक्शन हो गया इसलिए मेरे बगलवाले ने मेरे उपर केस कर दिया है वो मुझसे जलते हैं and something something क्या-क्या बो जब आप ट्रेनिंग सेंटर में रहोगे आपको मतलब अगर आपके घर में कुछ प्रोब्लम होता है तो आप उसी टाइम नहीं पहुंच सकते उसी टाइम मतलब 5-6 गंटा 10 गंटा तक भी आप अपने घर नहीं पहुंच सकते अगर घर में आपको कुछ incident होता है फिर आपको बोर्ट बना के रखो जो भी आगर आपके घर में प्रोब्लम होता है तो वो बगल वाले भी समझेंगे यार इनका लड़का तो ट्रेनिंग कर रहा है देश की सिवा करने गया है तो हमें इनकी फेमिली की मदद करनी चाहिए तो वो मदद करेंगे आप बेकार के दुसरों क तो दूसरे बगल वालों से आप लड़के आप फ़ीश खर्म हासिल नहीं होगा आपको नुकसां हो सकता है तक वहाइद घर में पातों की समय बहुत बॉलाबं की कि अच्छा बोल्ट बनना के रखना है ऐसे नहीं कि आपका जोब लग गया तो आप ज्यादा एटीटूड में रहो एटीटूड कभी काम नहीं आता है एटीटूड बस कुछ वक्त के लिए काम आता है बट वो वक्त गुदरने के बाद आपको लगता है क्यार मैंने बहुत गल है जो कि आप मतलब रख सकते हो रोजा हो जा अगले साल अगर आप जोइनिंग कर लेते हो तो आइधिंग यह आपको नसीब ना हो तो मेरा यह है कि जो भी मुसलिम बॉइस हैं वो अपना एक्जाम देने के बाद अच्छे से आराम से अपना रोजा हो जा रखें अल्ला को याद करें दिन दुनिया में रहें तो बहुत अच्छी बाद है उसके बाद जो भी रिलीजस है सब अपने में बेस्ट हैं सब अपने में अच्छे हैं तो आप उनकी को मानो हम आप हमारे को मानो बस इतना ही है किसी से लड़ाई जगड़ा करके आपको कुछ नहीं मिलने वाला लड़ोगे जगड़ोगे खुद का खुन बहेगा और कुछ नहीं कुछ ट्राइम बाद खुद को गिल्टी फिलोगा तो इससे अच्छा कि आप किसी से लड़ो जगड़ो मत सबसे प्यार प्यार से रहो ठीक है तो यही है तो थांक्स पर वाचिंग इस वीडियो तो चलते हैं गाइस